Hello guys, welcome to the channel Digishala JEE NEET. आज का tricky question of the day है जो कि बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसके अंदर बहुत सारा कॉन्सेप्ट जो है हमारा यहाँ पे रिवाइज होने वाला है और इसके अंदर क्या-क्या कॉन्सेप्ट लगेगा इसको हम लोग को समझना पड़ेगा। तो क्या बोलता है कि यहाँ पर एक रिएक्शन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है रिएक्शन में, क्या दिया हुआ है देखिए यहाँ पे दिया हुआ है ये Ag2SO4 NaCl के साथ मिलता है, AgCl बनाता है और Na2SO4 बनाता है। अब बोलता क्या है कि यहाँ मानिए कि AgCl का कंप्लीट प्रेसिपिटेशन है। इसका मतलब क्या, सबसे पहला चीज तो हमको ये समझना है कि AgCl का कंप्लीट प्रेसिपिटेशन का क्या मतलब है। फिर बोलता है कि हमको सारे आयंस का मोलर कॉन्सेंट्रेशन बताना है। इसका मतलब क्या कि अगर इसके अंदर Ag plus ion है तो Ag plus का मोलारिटी बताना है। मोलारिटी का मतलब क्या होता है ये हम लोग देखेंगे। अगर यहाँ पर Na plus ion है तो Na plus का कंसंट्रेशन बताना है, मोलारिटी बताना है। अगर Cl minus है तो Cl का बताना है, सल्फेट आयन है तो सल्फेट का बताना है। और बोलता क्या है कि कब बताना है, तो यहाँ पर ये जो Ag2SO4 है आपको पता है कि यहाँ मोलारिटी और वॉल्यूम दिया हुआ है, इसका भी मोलारिटी और वॉल्यूम दिया हुआ है। तो इस क्वेश्चन में आखिर करना क्या है, देखिए दो तीन कॉन्सेप्ट है जिसको आपको समझना होगा, बहुत जरूरी है। सबसे पहले तो मान लीजिए ये मेरा रिएक्शन यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, तो अगर ये मेरा रिएक्शन यहाँ पे दिया हुआ है तो समझिए यहाँ पे ये मान लीजिए कि सिल्वर सल्फेट है, NaCl के साथ मिला, AgCl बनाया और सोडियम सल्फेट यहाँ पे बना। अब सोचिए अगर आयंस का कॉन्सेंट्रेशन चाहिए, कॉन्सेंट्रेशन सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि किसी का भी जब हम कॉन्सेंट्रेशन बताते हैं तो कॉन्सेंट्रेशन हम किसका निकालते हैं, सॉल्यूशन का। आपने पढ़ा होगा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। अब सॉल्यूशन का मतलब होता है होमोजेनियस मिक्सचर। होमोजेनियस मिक्सचर का मतलब क्या, देखिए अगर मान लीजिए कोई भी अगर ये सॉल्यूशन बना है, मान लीजिए ये वाटर है और इसमें आप चीनी घोल रहे हैं तो ये मिक्स हो गया। अगर इसके अंदर कोई भी ऐसा चीज है जो इसके अंदर घुला नहीं है तो वो क्या वो उसका सॉल्यूशन का हिस्सा माना जाएगा, तो नहीं माना जाएगा। सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है कि कोई भी ऐसा चीज जो सॉल्यूशन में पूरी तरह से अच्छे से घुल गया हो, होमोजेनियसली यूनिफॉर्मली मिक्स हो जाए, तो हम उसको बोलते हैं कि वो सॉल्यूशन का पार्ट है। लेकिन सोचिए अगर कोई चीज अगर प्रेसिपिटेट हो गया, जैसे AgCl का बोल रहा है प्रेसिपिटेशन, तो इसका क्या मतलब है कि AgCl का अगर प्रेसिपिटेशन हुआ है, इसका मतलब कि AgCl जब बना है तो वो सॉलिड के फॉर्म में बना है और वो इनसॉल्युबल हो गया। प्रेसिपिटेट का सिंपल मतलब क्या होता है कि जो इनसॉल्युबल हो, और अगर कोई भी चीज अगर किसी भी चीज में अगर इनसॉल्युबल है तो उसके अंदर घुलेगा नहीं, वो नीचे सतह पे बैठ जाएगा। अब सोचिए अगर ये सतह पे बैठ गया तो क्या AgCl solution का हिस्सा है, तो आंसर है नो।
तो क्या हमें यह बताइए कि जब हम आयंस का कॉन्सेंट्रेशन निकालेंगे तो क्या उसमें हम AgCl का कंसंट्रेशन AgCl से आने वाले आयंस को लेंगे? तो आंसर है नो, नहीं लेंगे। क्यों? क्योंकि हमें वो आयंस का कंसंट्रेशन बताना होता है जो सॉल्यूशन में डिसॉल्व्ड है। अब AgCl के साथ जो भी आयन है, AgCl कैसे बनेगा? Ag plus और Cl minus, वो दोनों मिलकर क्या होगा, नीचे सतह पे बैठ जाएगा। तो इसकी वजह से जो Ag plus और Cl minus आएगा AgCl से, उसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट तो ये था। इस वर्ड का क्या मतलब था? प्रेसिपिटेशन ऑफ AgCl का मतलब क्या? कैसा मानना है कि पूरा का पूरा AgCl सतह पे बैठ गया, कुछ भी हिस्सा उसका सॉल्यूशन में नहीं प्रेजेंट है। इसका मतलब AgCl के आयन को पूरी तरह से इग्नोर करना है। सेकंड क्या है, तो अब कैसे बचा? तो देखिए हमारे पास एक ये चीज बचा, एक ये चीज, अगर मान लीजिए कोई रिएक्टेंट अगर बचा तो ये बच जाएगा, और अगर जो प्रोडक्ट बना है वो हो जाएगा। सॉल्यूशन में क्या होता है? सॉल्यूशन में दो चीज हो सकता है, या तो जो रिएक्टेंट से जो आयन आया वो हो सकता है, या जो प्रोडक्ट में जो आयन बना है वो हो सकता है। अब इसमें आपको दो चीज यहाँ पे नहीं लेना है। पहला क्या, अगर कोई रिएक्टेंट मान लेते हैं अगर NaCl पूरा खर्च हो गया तो इसको नहीं लेंगे, क्यों? क्योंकि कोई चीज रहेगा ही नहीं तो आयन कहां से रहेगा। और दूसरा क्या, प्रोडक्ट में अगर कोई प्रेसिपिटेट बना है तो उसको भी नहीं लेना है। तो इस चीज को दिमाग में रखेंगे। अब यहां देखिए, क्योंकि ये मोलारिटी है और ये वॉल्यूम है, तो हमको पता है कि मोलारिटी इंटू वॉल्यूम क्या बन जाता है, यहाँ पे बन जाता है मोल। तो टू इंटू टू करेंगे तो यहाँ Ag2SO4 का कितना मोल, चार मोल, NaCl का कितना मोल, चार मोल, फोर इंटू वन करेंगे। अब सोचिए अगर दो रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन दिया है, अमाउंट दिया है, तो ये क्वेश्चन किस चीज पे चला जाता है, लिमिटिंग रिएजेंट पे चला जाता है। और अगर कहीं पे भी लिमिटिंग रिएजेंट है तो कैसे सॉल्व करना होता है, तो इसके मोल को इसके कोफिशिएंट से डिवाइड करेंगे, तो यहाँ फोर बाई वन लिखेंगे, और इसके मोल को जो चार है उसको इसके कोफिशिएंट से भाग लगाएंगे जो कि कितना है, टू है। तो अगर डिवाइड लगाएंगे तो ये टू आएगा। तो ये चूंकि छोटा है, मतलब लिस्ट है इन दोनों में, इन दोनों में ये छोटा है, और जो छोटा है उसी को हम लोग लिमिटिंग रिएजेंट बोलते हैं। इसका मतलब क्या कि NaCl इस पर्टिकुलर रिएक्शन में लिमिटिंग रिएजेंट का काम करेगा, और अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट है इसका क्या मतलब कि ये रिएक्शन में पूरा पूरा समाप्त हो जाएगा। तो अब सोचिए अगर NaCl का दो मोल अगर खर्च हो रहा तो Ag2SO4 का कितना खर्च हो जा, एक मोल खर्च होता। सिंपल सा चीज है, अगर इसका दो होता तो इसका एक होता, तो इसका है कितना टोटल, चार। चूंकि ये लिमिटिंग है तो पूरा खर्च होगा, तो चार में चार खत्म हो गया तो कितना बचा, जीरो बचा। अब इसके दो पे एक खर्च हुआ तो चार पे कितना खर्च होगा, दो खर्च होगा, तो कितना बचेगा। अब सोचिए आयंस का कंसंट्रेशन निकालना है तो कौन सा आयन बचेगा, जो सॉल्यूशन में बच गया है उससे ही आयन आएगा, जो खर्च हो गया वो तो चला गया, जाने वालों को कौन रोक सकता है। तो सिंपल सी बात है, यहां पर क्या है, दो है। अब सोचिए ये चार था और दो यहां से खर्च हो गया, कितना बच गया यहाँ पे, दो बच गया। अच्छा अगर इसका दो मोल यहाँ पे खर्च हुआ है, तो अगर दो मोल खर्च होता तो इसका कितना बनता, एक बनता। देखिए दो मोल पे एक बनता तो चार पे कितना बनता, इसका दो मोल बनता।
तो इसका मतलब क्या कि सॉल्यूशन में, अब जरा समझिए, ये पूरा पूरा खर्च हो चुका है NaCl, ये आपका लेने के लायक नहीं है क्योंकि प्रेसिपिटेट है। तो सॉल्यूशन में दो ही चीज बचा, एक ये वाला क्योंकि ये एक्सेस में बचा हुआ है और एक ये वाला क्योंकि ये प्रोडक्ट है तो बनेगा। तो सोचिए फाइनल सॉल्यूशन में दो चीज है, Ag2SO4 है जिसका कितना मोल है दो मोल, और Na2SO4 है जिसका कितना मोल है दो मोल। क्लियर है कि नहीं? देखिए यहाँ पर इसका कितना मोल बचा है दो मोल, और इसका कितना मोल बना है दो मोल बना है। अब अगर Ag plus का कॉन्सेंट्रेशन निकालो, कॉन्सेंट्रेशन मतलब मोलारिटी, मोलारिटी का मतलब होता है मोल और बटा में होता है वॉल्यूम का सॉल्यूशन का वॉल्यूम। तो जरा सोचिए अगर Ag2SO4 का अगर एक मोल होता तो उससे सिल्वर कितना आता, दो मोल आता। तो अगर दो मोल है तो कितना आएगा, चार मोल आएगा। तो टू इंटू टू और वॉल्यूम टोटल कितना हो गया, देखिए वॉल्यूम हो जाएगा यहां से कितना, दो लीटर इसका और चार लीटर इसका, इसका मतलब छह लीटर हो गया। तो इसका मतलब Ag plus का कंसंट्रेशन कैसे निकालेंगे, मोल आएगा। तो सिल्वर सल्फेट अगर दो मोल है तो उसका दुगना मोल Ag plus का आएगा। ये किसका मोल है, Ag plus का, और नीचे में ये छह क्या है, वॉल्यूम है। तो कितना आ जाएगा, two into two by six, इसको लिख देंगे two by three. Similarly Na plus लेंगे क्योंकि देखिए ये बचा है तो ये बचा है तो यहां से सिल्वर बचेगा और सल्फेट आयन बचेगा, यहां से सोडियम आयन बचेगा और सल्फेट आयन बचेगा। तो Na plus ion भी उसी तरह से निकालेंगे, एक मोल से दो मोल आता तो दो मोल से चार मोल आएगा, चार बटा छह तो दो बटा तीन, और सल्फेट कितना आएगा, तो जितना मोल ये है उतना ही मोल सल्फेट आएगा, तो दो मोल से दो मोल आएगा और प्लस यहां से भी तो आएगा, तो यहां से भी दो मोल आएगा, तो टोटल कितना हो गया चार बटा छह, जिसको हम लोग कितना बोलेंगे दो बाई तीन। तो पूरे आयंस का कंसंट्रेशन निकालने को बोलता है क्वेश्चन में। तो पूरा आयन मतलब क्या, इतना प्लस इतना और प्लस इतना, इसको सॉल्व करेंगे two by three plus two by three plus two by three, तो ये सिक्स बाई थ्री, जो कि आंसर आ जाएगा टू मोलर, और आंसर क्या बन जाएगा, आंसर बन जाएगा बी। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सॉल्यूशन बहुत अच्छे तरीके से इसका एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। इस पूरे कॉन्सेप्ट का मैं आपको बता दूं, पहला है कि प्रेसिपिटेट नहीं लेना था, दूसरा है कि हमको लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट लगाना था, और तीसरा ये चीज था कि जो बचा हुआ अमाउंट है वो बचा हुआ अमाउंट से हम लोगों को आयंस का कैलकुलेशन करना है, और चौथा बात क्या है कि जो मोलारिटी होता है वो नंबर ऑफ मोल्स बटा में टोटल वॉल्यूम का सॉल्यूशन हो जाता है, वॉल्यूम का सॉल्यूशन का टोटल वॉल्यूम यहाँ पे हम लोग काउंट करते हैं। सो मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि गाइज अगर आपको किसी भी टॉपिक में कोई भी दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में ये जाहिर कर सकते हैं, बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, मैं उस टॉपिक पे जल्द से जल्द वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। और गाइज अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन, ये सीरीज आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर इंफॉर्मेशन है कि गाइज हमारा जो ऐप है जो कि digishala द लर्निंग ऐप के नाम से है। आप प्ले स्टोर पे, ऐप स्टोर पे ढूंढेंगे, आपको मिलेगा digishala द लर्निंग ऐप, ठीक है। इसको आप डाउनलोड कीजिए, इसके अंदर बहुत सारे यूजफुल रिसोर्सेज आपको मिलेंगे, बहुत सारा आपको जो है मतलब वीडियो लेक्चर देखने को मिल सकता है, स्टडी मटेरियल मिलेगा आपको, फ्री टेस्ट जो है टेस्ट सीरीज जेई और नीट का 2022 का हमने लॉन्च कर दिया है। वो संडे से आपका जो है यहाँ पर आपका जो है संडे से आपका टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रहा है 12 सितंबर से, तो आप उसको अटेंड कर सकते हैं। आपको कोई लाइव लेक्चर्स अगर अटेंड करना है आप उसके लिए भी यहाँ से आप अपन मतलब आप अटेंड कर, कर सकते हैं, ठीक है। आपको अगर कहीं पर भी कोई भी डाउट क्लास वगैरह अगर आपको अगर अरेंज करवाना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो इस ऐप का आप ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठाइए, अपने दोस्तों को बताइए और बिल्कुल अच्छे तरीके से अपनी तैयारी को एकदम जो है ना बेहतरीन से बेहतरीन करते जाइए। उसमें जहां पर भी हमसे सहयोग हो पाएगा आप हमें बताइए, हम पूरी तरह से आपकी सहायता करने का आपके साथ एकदम जो है बिल्कुल सपोर्ट देने की कोशिश करेंगे। सो गाइज इसी के साथ इस वीडियो को मैं समाप्त करता हूं। So thank you guys and all the very best.